हज़े न्यूज की रिपोर्ट ज्यादा जानकरी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए नमस्कार आप सब का स्वागत है हज़े न्यूज में कहते हैं न कि अगर किस्मत साथ हो तो कोई भी आपका बाल बांका नहीं कर सकता कुछ ऐसा ही हुआ तीन साल की उस बच्ची के साथ जो वाशिंग मशिन में बुरी तरह से फ़न्स गई थी लेकिन इसके बावजूद वो बाहर निकलने में सफल गही और उसे बिलकुल चोट नहीं लगी आपको बता दें कि ये घटना चीन की है जहां एक तीन साल की बच्ची वाशिंग मशिन में फ़न्स गई थी दरसल उसके माता पिता बच्ची को घर में अकेले छोड़ गहीं बाहर गए थे वो गलती से वाशिंग मशिन का प्लकॉन कर चले गए थे जब दोनों घर लोड़े तो उन्हें अपनी बच्ची के जोर जोर से रोनने की आवाज सुनाई दी उन्होंने शीन में ज़ाग कर देखा की बच्ची के शरीर का निचला हिसा मशिन के स्पिन ड्राई में फसा हुआ था बच्ची के माता पिता ने तुरंट लोकल फायर सर्विस को कॉल कर बुलाया और बीस मिनिट की कड़ी मेहनत के बाद मशिन का ड्राई काट कर बच्ची को बाहर निकाला गया लेकिन सबसे आश्चर्य की बात ये थी की वाशिंग मशिन में इतनी बुरी तरहें से फसने के बाद भी उस बच्ची को जरा सी भी चोट नहीं आई थी मशिन से बाहर निकलने के बाद बच्ची ने बताया कि वो खेल खेल में मशिन के अंदर खुस गई थी